आप सभी को मेरी आवाज़ आ रही है? जो भी लोग ज्वाइन हो रहे हैं, जो भी लोग ज्वाइन हो रहे हैं उनको मेरी आवाज़ आ रही है? सो, जो भी लोग ज्वाइन हो रहे हैं सबको गुड इवनिंग। और एटलीस्ट एक दो मिनट वेट कर लेते हैं जिससे कि बाकी लोग भी ज्वाइन कर लें। ओके, सो ये है कि फिर हम स्टार्ट करेंगे और उम्मीद करता हूँ सबको विजिबल होगा, सबको वीडियो विजिबल है, जितने भी लोग देख रहे हैं सबको वीडियो विजिबल है। ओके, सो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं और आप लोग रेफरेंस देख सकते हो। और मैं जो लोग मेरे व्हाट्सएप में ऐड हैं वो क्या कहते हैं कि उनको दिख रहा होगा, वो मैंने अपना मतलब ये रेफरेंस मैंने व्हाट्सएप पे भी लगा दिया था, सो वो लोग वहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी मैं सारी चीज़ बता दूंगा कि कौन सी सीट परफेक्ट होती है watercolour के लिए और मैं कौन सा पेपर यूज़ कर रहा हूँ, वो सारी चीज़ें मैं आप लोग को एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। सो काम करते वक्त मैं किसी के मैसेज नहीं देख पाऊँगा, सो किसी कोई क्वेश्चन हो तो वो फिर मेरे को बाद में कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट में पूछ सकता है। ओके, सो अभी जो मैं पेपर यूज़ कर रहा हूँ ये चित्रपट पेपर है और अब, अ, मेरा फेवरेट पेपर भी है, ये चित्रपट टू सेवेंटी जी एस एम है। ओके, सो इसमें कुछ चीज़ें जो कि रफ फिनिश पेपर है और काफ़ी अच्छा है, रफनेस में काफ़ी अच्छी आती है। जब आप खुद काम करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कितना एक रफनेस कितनी अच्छी फील लेगी इसमें। सो ये है कि इस तरीके का ये पेपर है और आज इसमें मैं काम करके दिखाऊंगा कैसे कलर अप्लाई करते हैं, कैसे पेंटिंग में डेप्थ देते हैं, ट्रीज़ का पार्ट कैसे बनेगा, शैडो कैसे आएगी। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को एक पेंटिंग में सीखने को मिलेगी। सो, अभी 22 लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। सो, कोई नहीं, जब तक लोग ज्वाइन होंगे तब तक हम क्लास स्टार्ट करते हैं। सो, ठीक है। और, और थोड़ी सी देखिए वही है कि डेमो है, तो अगर जिन लोगों को साथ साथ ट्राई करना है थोड़ा स्पीड में करना पड़ेगा, अगर जो लोग मेरे साथ काम करना <laughs> चाहते हैं तो तब तक चलो हम फिर ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। इसकी ड्राइंग कैसे क्या होगी वो सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कैसे किस तरीके से करनी है।
ओके, देखिए परफेक्ट सीट की परफेक्ट हमारा काम होना चाहिए, पेपर चाहे कैसा भी हो, मैं तो ये बोलता हूँ। तो लोग बोलते हैं परफेक्ट सीट क्या होती है, सारी चीज़ें। मैं तो बोलता हूँ कि काम इतना परफेक्ट कर लो कि सीट आप मतलब कि आप किसी भी पेपर पे काम कर सको। तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। सो अभी हम ड्राइंग स्टार्ट करते हैं, टाइम को बिना वेस्ट किए। एक लेड पेंसिल है मेरे पास। सो ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। ड्राइंग बहुत ध्यान रखना है किस तरीके से आ रही चीज़ें, कैसे बैलेंस करना है, ये सारी चीज़ें किस आई लेवल पे है, वो सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। सो ठीक है, फिर हम ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। पहले इसका जो बेस है वो आप देख लो कहाँ से है, तो समथिंग कुछ यहाँ से। देखो एक चीज़ ये भी मैटर करती है कि हमें एक होता है अनुमान लगाना, ठीक है ना, हम चीज़ों को अनुमान लगा के भी करते हैं। वो तब आता है जब आप थोड़ा प्रोफेशनल हो जाते हो उस चीज़ में। ओके, जब आप प्रोफेशनल हो जाओगे तो चीज़ें आपको खुद समझ में आने लगेंगी। तो ठीक है, टाइम को बिना वेस्ट किए हुए हम ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। नहीं तो कुछ लोग बोर हो जाएंगे कि सर सिर्फ बोलते ही रहते हैं, काम तो करते नहीं। ठीक है, सो कुछ मजाक चलता रहता है बीच बीच में। सो अभी ड्राइंग आप देख सकते हो, ज़्यादा डार्क ड्राइंग नहीं करेंगे क्योंकि सिंपल सी बात है, हम watercolor कर रहे हैं तो ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। इतना करेंगे जितना हमें दिखाई दे, बस उतना पार्ट आपको करना है। सो अभी आप देख सकते हो। और अभी देखो वही है कि ऐसा कुछ लोग बोलते हैं कि रेफरेंस से लेके काम करना ख़राब होता है, नहीं करना चाहिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको मैं तो बोलता हूँ आज के टाइम पे हर हर टाइप से काम करना आना चाहिए। मैं तो live भी काम भी करता हूँ, बट अभी कोविड की वजह से live काम नहीं कर रहा हूँ बाहर जा कर के। तो मैं तो यही बोलूँगा कि जब आपको मौका मिले, जब चीज़ें सही हो जाएँ तो live काम भी करो, क्योंकि live में बहुत कुछ सीखने वाला होता है। ठीक है, क्योंकि live में बहुत कुछ सीखने वाला पार्ट भी होता है। सो अभी तो मतलब वही है कि मुश्किल है, अभी तो पॉसिबल ही नहीं है बाहर जाके काम करना। सो इस तरीके से आप देख सकते हो चीज़ें जिस हिसाब से मैं काम कर रहा हूँ। और जहाँ जो मेन मेन चीज़ है उसको ड्रॉ करना है, ठीक है, जो मेन मेन चीज़ है उसको आपको ड्रॉ करना है। ऐसा नहीं कि आपको एक एक चीज़ आपको ड्रॉ करके दिखानी है, मेन मेन चीज़ों को सिर्फ आपको ड्रॉ करना है, जो आउटर लाइन वाला पार्ट है बस। सो अभी आप देख सकते हो किस तरीके से चीज़ें ड्रॉ कर रहा हूँ मैं। और इसमें एक चीज़ देखो, जो फ्रंट का हम देख रहे हैं पार्ट वो यहाँ तक आया हुआ है, जो फ्रंट की हम चीज़ देख रहे हैं वो समथिंग यहाँ तक है। फिर इसके पीछे एक पर्सपेक्टिव की हम बात करें टू पॉइंट, ठीक है, वो समथिंग यहाँ तक कुछ चीज़ है, ओके। देन ये लाइन पीछे कुछ चली जाएगी। अगर टू लाइन्स ऐसे आ रही किसी वन पॉइंट से, तो ये लाइन टू लाइन्स किसी टू पॉइंट से आएगी। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
तो पर्सपेक्टिव भी बहुत मैटर करता है। कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो हम बाद में साथ साथ ड्रॉ कर लेंगे, बट जो अभी चीज़ें हम बना रहे हैं उसको तो मतलब मेन मेन जो चीज़ें उसको तो आप कर सकते हो काम। और देखो हर चीज़ आपको ड्रॉ नहीं करनी, जो लाइव रेफरेंस अगर आप देख रहे हो तो आपको हर चीज़ ड्रॉ नहीं करनी है। यहाँ पे आपको दिख रहा कुछ कपड़े टंगे हैं, यहाँ पे हल्के हल्के कुछ वाइट ऐसे कपड़े यहाँ दिख रहे होंगे अलग अलग उसमें, तो आप ऐसे ही नॉर्मली, ऐसा नहीं कि आपको वहाँ कुछ बहुत रियलिस्टिक कुछ दिखाना है, तो आप इस तरीके से बना सकते हो। वो चाहो तो हम बाद में उसको हटा भी सकते हैं, वो अपनी चॉइस के हिसाब से, ठीक है। तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, अपनी चॉइस के हिसाब से आप वो चीज़ हटा भी सकते हो। सो, और बाकी जो पीछे बैकग्राउंड जो ट्रीज आ रहे हैं उसकी आउटलाइनिंग नॉर्मली आप इस तरीके से कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब होगा, जब हमें कलरिंग करनी होगी तो हम कलरिंग कर लेंगे, तो आपको उसमें टेंशन नहीं लेने का कि ट्री नहीं बनाए तो पेंटिंग अच्छी नहीं बनेगी, ऐसा कुछ भी नहीं सोचना है। एकदम फ्री माइंड से काम करना है। अगर थोड़ा फ्री माइंड से आप काम करते हो चीज़ें अच्छी बनेंगी। अगर आप पहले ही थोड़ा टेंशन लेने लग जाओगे तो चीज़ें फिर ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये सोचना है कि जो होगा अच्छा होगा, थोड़ा हर उस तरीके से चीज़ों को सोचना है। यहाँ पे हम ऐसे रैंडम कुछ यहाँ फेंस जो लगी हुई हैं वो ऐसे बना देते हैं, वो हम बाद में कलर में निकाल लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है, जो थोड़ा सा डेप्थ देने में जो चीज़ें ऐड हो रही हैं, अगर मान लो ये ट्री इसमें दिख रहा होगा आप लोग को, इसमें एक ट्री दिख रहा है, अगर ये ट्री एकदम सेंटर में होता तो इस ट्री को हम इग्नोर कर देते, मतलब ये ट्री हम ना बनाते, ठीक है। बट अभी ये ट्री साइड में है जो कि पेंटिंग को डिवाइड कर रहा है, मतलब अच्छा लग रहा है, तो आप इसको थोड़ा मतलब ब्रेक दे रहा है पेंटिंग को, तो आप उसको यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। और बाकी देखिए सबकी अपनी थिंकिंग है, कोई बनाता है कोई नहीं बनाता है, वो सबकी चॉइस पे है, तो मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि नहीं आपको बनाना ही है, वो आप चाहो तो उसको ऐड भी कर सकते हो, नहीं तो आप उसको हटा भी सकते हो, वो आप पे डिपेंड करती हैं चीज़ें। पीछे रैंडम कुछ दिख रहा है, कुछ ऐसे घर या इस तरीके से, तो ऐसे करके छोड़ देंगे, फिर बाद में हम डायरेक्टली कलर से यहाँ पे वो कर लेंगे, ठीक है। तो बस मैं आपको बेसिक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ कि किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। अब जैसे यहाँ पे ट्री जो दिख रहा है इसको आप हल्का ड्रॉ कर लो, मतलब ये कुछ यहाँ पे है नॉर्मली, तो मैंने ड्रॉ कर लिया इस चीज़ को, वो बाद में इसमें जो उसमें जो इसकी ट्री ट्रंक्स दिख रहे हैं वो सब चीज़ें हम बाद में बना लेंगे। सो देखो बेसिक ड्राइंग कैसे होती वो मैं, अगर आप दो घंटे लगाओगे ड्राइंग करने तो फिर हो चुका, पेंटिंग बन चुकी, ठीक है। बस आपको मेन मेन बेसिक बेसिक चीज़ें कुछ इस तरीके से काम करना है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे जो ट्री आ रहा है, यहाँ पे भी एक ट्री आपको दिख रहा हो, उसकी भी लीफ इस तरीके से ड्रॉ कर लो, वो बाद में हम अपने हिसाब से कर लेंगे। और ये भी ट्री हल्का सा ऊपर की ओर जा रहा है तो आप इसको बना सकते हो। तो एटलीस्ट आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी कि मेन है आपको किस तरीके से सोचना होता है।
वो चीज़। देखो यहाँ पे बहुत डार्क एरिया है, अब पता नहीं बैकग्राउंड में क्या है, लेकिन उसको हम पहले लाइट कलर अप्लाई करेंगे, उसके बाद हम डार्क कलर अप्लाई करेंगे। तो वो कैसे करेंगे वो चीज़ मैं बताऊंगा करके आपको, तो थोड़ा सा वेट करो, पहले एटलीस्ट हम चीज़ों को बना लें। यहाँ पे थोड़ा सा, यहाँ पे एक और ट्री आ रहा है आगे की ओर, इस तरीके, जिससे कि और डेप्थ आएगी, वो चीज़ बता रहा हूँ मैं। और यहाँ पे भी देखो फेंस लगी हुई हैं, यहाँ पे चाहो तो आप ड्राइंग कर सकते हो उसकी, या आउटलाइनिंग बना लो, बाद में अपने आइडियाज़ छोड़ सकते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं जो बिगनर्स हैं, मैं उनको ये भी बोल सकता हूँ कि जैसे कि दिक्कत होती है इतना वाइट एरिया छोड़ने में, तो आप एक काम, एक मास्किंग फ्लूइड आता है, आप उसका यूज़ भी कर सकते हो पेंटिंग में। लेकिन वैसे मैं पर्सनली यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे अब आइडिया है कि कहाँ पे कैसे क्या काम करना है। आप चाहो तो इन लाइंस को छोड़ने के लिए मास्किंग फ्लूइड का भी यूज़ कर सकते हो। ओके, देखो सबकी अपनी अपनी चॉइस है, अपने हिसाब से आप काम कर सकते हो। जो डार्क एरिया समथिंग यहाँ से आएगा, तो अभी मैंने लाइन बना दी हैं, वो हम बाद में देख लेंगे कुछ कैसे क्या छोड़ना है। और एक एक चीज़ कॉपी नहीं करनी, मैं फिर बता रहा हूँ, मैं कॉपी करना नहीं सिखा रहा हूँ, बस सिर्फ एक अपने आइडिया से काम करना है। ऐसे लाइन करके छोड़ दो, अब वहाँ कितनी फेंस लगी मुझे क्या उससे क्या लेना देना, अपने हिसाब से हमने कर दी उस चीज़ को, ठीक है। तो अभी आप समथिंग यहाँ तक आएगी वो चीज़। सो अभी आप देख सकते हो इस चीज़ को जो मैंने बनाया है। तो सबको एक ड्राइंग वाला पार्ट समझ में आ गया कि कैसे ड्राइंग करनी, बस एक बेसिक इस तरीके से एक फ्री होकर के इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हो। और बस नॉर्मली आपको इस तरीके से काम करना है। जो कपड़ों वाला पार्ट है समथिंग यहाँ से आएगा हल्का हल्का, वो बाद में एडिटिंग कर सकते हो, वो तो कोई दिक्कत नहीं। और अच्छा वो ऐड कर सकते हो, हटा भी सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैसे भी उस चीज़ को आप बना सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसकी ड्राइंग कर दी है। अब इसमें कलरिंग अप्लाई करते हैं। कुछ लोग ड्राइंग कर भी रहे होंगे साथ साथ, मुझे मालूम है। बाकी सब टेक्सचर तो हम बाद में भी कर सकते हैं, जिसमें टेक्सचर दिख रहा है सो ये तो हम बाद में भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ लाइन या इस तरीके से ट्री है जो भी, वो सब चीज़ें बाद में भी हो जाएंगी। तो अभी सबको इतना पार्ट क्लियर है, ये चीज़ जो मैंने करके दिखाया कि ड्राइंग किस तरीके से सोचनी है, क्या चीज़ समझनी है, वो सारी चीज़ें। अब देखो उसमें जो शैडो आ रही है, शैडो को हम उससे नहीं बनाते हैं, मतलब कि शैडो के आउटलाइनिंग नहीं करते, हम डायरेक्टली कलर से बना सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं उसमें। तो अभी इतना पार्ट सबको क्लियर है, इतनी चीज़। इसके आगे बढ़ा जाए, कलरिंग स्टार्ट करें बैकग्राउंड से कि कैसे क्या काम करना है।
ठीक है, ओके। सो फिर अब इसमें हम कलरिंग स्टार्ट करते हैं। और अभी देखो बैकग्राउंड में आप चाहो कोई भी ब्लू कलर अप्लाई कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक वॉश अप्लाई करेंगे हम डार्क से लाइट की ओर, यानी कि एक वॉश ब्लू कलर की डार्क से लाइट। तो अभी जो मेरे पास कलर शेड है, ठीक है, और इसके लिए आप चाहो तो फ्लैट ब्रश ले सकते हो, ठीक है, इसके लिए आप चाहो तो फ्लैट ब्रश ले लो, जिससे कि हम वाटर इस तरीके से अप्लाई कर सकें, जिससे एक सॉफ्टनेस आ सके, इस तरीके से आप देख सकते हो, ठीक है, एक फ्लैट ब्रश के थ्रू इस तरीके आप देख सकते हो। अब मेरे पास एक पिकॉक ब्लू शेड है, सो मैं अप्लाई करूँगा उसकी जगह पे ये कलर शेड। आप चाहो तो कोई ब्लू ले सकते हो, देखो ये कलर शेड है मेरे पास, आप चाहो तो कोई ब्लू कलर ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके से देखो, देखो किस तरीके कलर अप्लाई करते हैं वो चीज़ देखो। थोड़ा भी थोड़ा आपको शाइनिंग दिख, थोड़ा शाइनिंग कर रहा होगा एरिया, वो इसलिए कि लाइट एकदम फोकस में है, सो अभी थोड़ा ड्राई होगा तो अच्छे से इसका फील आ जाएगा। देखो इस तरीके से, मतलब एक लाइट फील लेना है बहुत। अब देखो इस तरीके से सबको ये चीज़ दिख रही है, विजिबल है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान ये रखना होता है कि आपको अपने जो भी बोर्ड है उसको थर्टी डिग्री एंगल बेंड रखना है, ठीक है। अपने बोर्ड को एटलीस्ट थर्टी डिग्री एंगल पे आपको बेंड रखना है, ओके, क्योंकि अगर आप नहीं रखोगे तो पानी एक ही जगह पे स्टेबल हो जाएगा। बट जैसे कि जैसे हम कभी कभी कम जीएसएम की शीट यूज़ करते हैं तो कभी कभी हल्का सा हल्का सा वाटर स्टेबल मतलब एक जगह पे स्टेबल हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप चाहो टिश्यू पेपर की हेल्प से हटा सकते हो या ड्राई ब्रश की हेल्प से भी हटा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। तो उम्मीद करता हूँ इतनी चीज़ सबको समझ में आ गई होगी ये वाला पार्ट। और एक काम क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे आपको ये, यहाँ पे आपको ट्रीज दिख रहे होंगे इतने एरिए में, और यहाँ पे थोड़ा सा आपको ये भी डिटेल, अब देखो वही अगर डिटेलिंग जितनी मैं इसमें करूँगा और इसमें करूँगा तो क्या होगा, डेप्थ क्रिएट नहीं हो पाएगी। अगर आपको अच्छी डेप्थ क्रिएट करनी है तो यहाँ के ट्रीज़ आप सॉफ्ट कर सकते हो, मतलब आउट ऑफ फोकस में हल्के से थोड़े से ब्लर दिखाने हैं, और यहाँ के थोड़े ट्रीज आप हार्ड कर सकते हो। तो अभी जैसे कि यहाँ पे एरिया जैसे कि वेट है, तो हम क्या करेंगे, तो उसी चीज़ को लेके फॉलो करेंगे। थोड़ा वाटर ऐसे अप्लाई कर लेता हूँ जिससे कि हम काम स्टार्ट कर सकें। तो आप क्या कर सकते हो, लाइट ग्रीन शेड ले सकते हो, लाइट ग्रीन कलर।
ठीक है, लाइट ग्रीन शेड लेकर के बस नॉर्मली कुछ करना नहीं है, बहुत ही इजी टेक्निक है। आप इस जगह बस कलर ऐसे छोड़ दो, देखो इस तरीके से, इस तरीके से कलर छोड़ दोगे अपने आप वो चीज़ मर्ज हो जाएगी। देखो देखो एक चीज़ में ध्यान रखो, जहाँ जहाँ पे ग्रीन शेड है ना वहाँ पे ग्रीन पहले अप्लाई कर दो। वो इसलिए कि आपको उसमें डार्क कलर भी दिख रहा होगा, यहाँ पे डार्क एरिया भी दिख रहा होगा, क्योंकि डार्क कलर के ऊपर उतना ब्राइट शेड अप्लाई नहीं कर पाते हैं, इसीलिए हम ब्राइट शेड पहले अप्लाई कर देते हैं, जिससे कि उसकी फ्रेशनेस बनी रहे। क्योंकि हम लोग बोलते हैं हमारी पेंटिंग डल हो गई, इसका रीज़न ये भी होता है कि हम लोग डार्क कलर अप्लाई करने के बाद हम लाइट कलर अप्लाई करते हैं, जिसकी वजह से हमारी पेंटिंग में डलनेस आ जाती है। तो इस चीज़ का आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। और थोड़ा ग्रीन को डार्क करना है तो ग्रीन को डार्क करने का हल्का सा ब्लू ले सकते हो, थोड़ा ब्लू कलर का शेड। देखो पूरा डार्क नहीं करेंगे, क्योंकि ज़्यादा डार्क करेंगे तो फिर बहुत ज़्यादा डेप्थ डेप्थ उतनी क्रिएट नहीं हो पाएगी। बस सिंपल ऐसा कलर लेके आपको इस तरीके छोड़ देना है, बस इतना ही बहुत है इसमें। और इस तरीके से स्प्रेड कर सकते हो, देखो बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी जो बता रहा हूँ मैं। तो इस तरीके थोड़ा सा आपको काम करना है, ऐसे एक सॉफ्टनेस इस तरीके से छोड़ देनी है। जितना फिनिश हो सकता है उसको उतना फिनिश कर लो। देखो इसमें एक सॉफ्टनेस आ गई, लोग समझ नहीं पाते कैसे करना होता है, ये ट्री कैसे बनाना होता है, सारी चीज़ें। लेकिन अब एटलीस्ट आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके काम करना है, किस तरीके से हम ऐसे छोड़ते हैं कलर को, ठीक है, ये चीज़। तो उम्मीद करता हूँ इतना समझ में आ ही गया होगा। अब इसको हम ब्रेक देते हैं, इतना ड्राई हो रहा है तो इसमें भी कुछ करना नहीं है। और मैं तो बोलता हूँ इसमें कुछ करना वैसे भी नहीं है, क्योंकि ज़्यादा करेंगे तो फिर वो चीज़ सही नहीं रहेगी। इसमें बस एक काम ये कर सकते हैं कि जैसे ये ट्री यहाँ पे हल्के हल्के, अच्छा उसमें ट्री जो है वो आगे की ओर आ रहे हैं, वो उसके साथ नहीं है, तो अब इसको ऐसे करके छोड़ दो, ठीक है, इतना ही, इतना भी इनफ है मेरे हिसाब से, ठीक है। तो इतनी चीज़ सबको समझ में आ गई जो मैंने किया, इतना पार्ट सबको क्लियर है, इतनी सबको समझ में आ गई वाला पार्ट जो मैंने करके दिखाया आपको, अभी आप देख सकते हो, ठीक है। मेन बस मेन मेन फंडामेंटल आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं होता है कि एक एक चीज़ आपको, मतलब वही है कि एक चाहे भले दस चीज़ देखो, अगर उसमें आपको दो चीज़ भी सीखने को मिल रही है तो वो भी बहुत होता है। एक होता है कि बस समझ में आना चाहिए कैसे काम करना है वो चीज़, ठीक है ना। सो अभी जैसे यहाँ पे भी ग्रीन शेड है जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, पहले हम ग्रीन अप्लाई कर लेते हैं क्योंकि बाद में फिर उतनी फ्रेशनेस नहीं आ पाएगी, इसलिए आप ग्रीन कलर पहले अप्लाई कर लो जहाँ जहाँ पे ग्रीन शेड है, ठीक है।
देखो किस तरीके से अप्लाई करते हैं, देखो कैसे। हल्का सा येलो कलर भी ले सकते हो साथ में, मतलब प्योर ग्रीन ना लो तो जैसे पास थोड़ा सा येलो कलर भी ले लेते हैं इस तरीके कुछ, जहाँ जहाँ भी दिख रहा है वैसे ऐसे हल्का हल्का ऐसे करके छोड़ दो। ये सब तरीके होते हैं काम करने के। देखो इस तरीके जहाँ जहाँ पे दिख रहा है कलर शेड, ठीक है। और जैसे यहाँ पे भी एक कलर शेड, जैसे यहाँ पे भी ट्री दिख रहा है तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं कलर ले रहा हूँ इसी को, स्काई के शेड को ही थोड़ा डार्क कर लेता हूँ, ग्रीन ऐड कर देता हूँ स्काई के शेड में ही। तो मतलब थोड़ा ज़्यादा इसको डार्क नहीं रखूँगा, या हल्का सा ब्लू, मतलब फ्लैट कलर देना है। चाहो तो ब्रंट नंबर भी ऐड कर सकते हो थोड़ा कलर शेड चेंज करने के लिए, मतलब ऐसा नहीं लगे कि पूरी पेंटिंग में एक ही सेम कलर दिख रहा है, वो चीज़। अब देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा हार्डनेस नहीं दूंगा, बहुत सॉफ्ट ट्री दिखाऊंगा। देखो इस तरीके से। पेपर वेट था तो इसलिए वहाँ पे देखो इस तरीके से आप देख सकते हो, बस सिंपल सा। अभी ज़्यादा नहीं बोलूँगा आज, क्योंकि अभी मेरी अभी एक घंटे पहले एक ऑनलाइन क्लास फिनिश हुई है और फिर से बोलना, वो गर्मियों में बहुत ज़्यादा बोलने से गले में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, बट फिर भी जितना एटलीस्ट हो सकता है उतना मैं आपको समझा रहा हूँ बोल के। तो अभी बस आप बिलीव मानो, एक घंटे पहले मेरी भी एक क्लास, ऑनलाइन क्लास ख़त्म हुई है, फिर दोबारा मैं कर रहा हूँ ये चीज़, ठीक है। तो एक ये मेरे पास एक ब्रश है, थोड़ा सा मैं सोच रहा हूँ इससे भी काम करूँ। एक सेकेंड दिखाता हूँ मैं आपको। ये एक चाइनीज़ बैम्बू ब्रश है, सो काफ़ी अच्छा है। अभी कुछ लोग पूछने लगे सर आपने कहाँ से ख़रीदा या ये सारी चीज़ें, वो मैं बाद में बताऊँगा उस चीज़ के बारे में, क्योंकि आप लोग को लगता है कि अरे ये चीज़ सर इससे यूज़ कर रहे हैं मतलब फिर तो अच्छी ही होगी, मतलब इससे पेंटिंग अच्छी बनती होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। काम अच्छा कर लोगे सब कुछ अच्छा ही हो जाएगा। इससे बहुत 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 अच्छा मतलब फील आता है। सो चलो वो तो एक बात का पार्ट है। अभी हम इसको जैसे मैंने कर लिया है काम, थोड़ा डार्क कलर हल्का सा, थोड़ा डेप्थ देने के लिए। देखो वही है कि थोड़ा सा ब्लैक कलर नहीं है ये, हल्का सा मॉफ कलर और थोड़ा सा रॉ अम्बर शेड है। कुछ लोग को लग रहा हो ब्लैक कलर है ये, थोड़ा सा इसकी जो हल्की सी जो फेंस जो है ट्री ट्रंक्स हैं वो बनाने के लिए मैंने ये ब्रश लिया है। तो कितना फाइन काम कर सकते हैं। तो ज़्यादा नहीं करूँगा अब इसमें, अब इसको लिमिट तक इतना छोड़ दूँगा, वो बाद में देख लेंगे, जब लगेगा कुछ चीज़ नीड होगी तो हम कर लेंगे। सो अभी इतनी चीज़ सबको उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं जो घर में जो जो ट्री हाउस में जो मतलब ये चीज़ हो रही है, इसमें कैसे कलर अप्लाई करेंगे वो चीज़। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि थोड़ा दूसरा शेड लेते हैं, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि जो दिख रहा है हमें उसमें कॉपी करके करना है, हम अपना कलर स्कीम भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हल्का सा मैं येलो ऑकर ले रहा हूँ, हल्का सा मैं येलो ऑकर ले रहा हूँ और ऑरेंज ले रहा हूँ, ठीक है, येलो ऑकर एंड ऑरेंज, ठीक है, इस तरीके से। और बहुत ध्यान से देखना, पूरे को कलर करना है, देखो इस तरीके, पूरे को फिल कर दो, देखो इस तरीके। कहीं कहीं भी हल्का सा ग्रेडेशन दे देंगे। बस देखो मैं किस तरीके से वर्क कर रहा हूँ, क्या टेक्निक होती है एक पेंटिंग को बनाने की। देखो ये चीज़ इस तरीके से, येलो ऑकर एंड ऑरेंज लिया है मैंने। देखो आप लोग के जो भी क्वेश्चंस हों उसका आपको मैं आंसर दूंगा बाद में। कुछ लोग के मन में कुछ कुछ क्वेश्चन आ रहे होंगे तो इसमें जो कमेंट बॉक्स है उसमें आप पूछ लें, सबके आंसर मिलेंगे। बट वही है कि अभी तो या तो मैं या तो काम कर सकता हूँ या तो आंसर दे सकता हूँ, क्योंकि मेरे आई लेवल के ऊपर कैमरा है, ठीक है, तो इसलिए मैं बार बार देख नहीं सकता हूँ कि किसके क्या क्वेश्चन है, सारी चीज़ें, तो उसका हम बाद में कर देंगे आंसर, ठीक है। तो अभी इस तरीके से आप देख सकते हो, हल्का सा ऑरेंज शेड पूरे को फिल कर दो, ऐसा छोड़ना ओड़ना नहीं है कुछ कि इतना एरिया छोड़ दो। हाँ, जहाँ पे कपड़े या इस तरीके से टंगे हुए हैं उस जगह पे आप कहो छोड़ सकते हो कलर ऐसे, और पूरे को फिल कर दो, इसमें टेंशन लेने की बात नहीं। इस तरीके से पूरे को डरना नहीं बिल्कुल, इस तरीके से नॉर्मल। देखो हल्का चाहो तो पर्पल शेड बना लो, blue and crimson red use करके, जैसे हल्का हल्का बीच बीच में हम छोड़ देते हैं कलर शेड। देखो इस तरीके, blue and crimson red use करना है, देखो इस तरीके से, मतलब ऐसे कलर लेके छोड़ सकते हो, ब्लू एंड क्रिम्सन रेड।
देखो अब मेरी उस चीज़ में एक स्पीड है, मैं अपने हिसाब से काम करता हूँ, आप अपने हिसाब से करते हो या जो भी चीज़। यहाँ पे चाहो तो आप प्योर वाइट भी छोड़ सकते हो इतने एरिया में। यहाँ पे एरिया दिख रहा है इसमें देखो लाइट के लिए थोड़ा सा प्योर वाइट भी छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो इस जगह मतलब प्योर वाइट भी पेपर का कलर, मतलब पेपर का शेड आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और ड्राई ब्रश की हेल्प से जाओ तो यहाँ से कलर हटा सकते हो, ड्राई ब्रश की हेल्प से यहाँ कलर भी हटा सकते हो। और पूरे को एक वॉश दे दो हल्की हल्की, देखो इस तरीके एक वॉश, थोड़ी लाइट वॉश देनी है येलो ऑकर एंड ऑरेंज के साथ। देखो एक फ्री होके, मैं फिर बता रहा हूँ कि एकदम फ्री होके काम करना, ये नहीं सोचना कि कुछ ख़राब हो जाएगा, ये सोचो कोई बात नहीं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, बस ये सोचो। आप देखो मैं कितने स्ट्रोक्स में ये देख नहीं रहा हूँ कि क्या चीज़ कहाँ पे, बस एकदम फ्री होके काम करो। तो ऐसी थिंग, ऐसे ही आपको थोड़ा सोचना है। हल्का सा रेड ले लेता हूँ, येलो एंड देखो इस तरीके से थोड़ा एकदम बिना डर के काम करोगे तो चीज़ें अच्छी लगेंगी, मतलब कि आसान हो जाएंगी आपके लिए। कि जो डर होता है वो दूर हो जाएगा, तो फिर हम कैसी भी पेंटिंग कुछ भी हो, कैसा भी इफेक्ट दिख रहा हो, हम सब बना लेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी जो मैं बोल रहा हूँ। जैसे ये अप्लाई करने के बाद एक काम आप ये कर सकते हो कि अल्ट्रा मरीन ब्लू कलर लो जो कि ऑलरेडी है, ठीक है, और हल्का सा स्कारलेट रेड लेकर के शैडो का कलर बनाना है। Ultramarine blue and scarlet red लेकर के, या वर्मिलियन जो भी आपके पास हो वो लेके शैडो कलर बनाना है। मतलब शैडो कैसे देखना कि वेट ऑन वेट कैसे देते हैं शैडो, देखो समथिंग इस तरीके से। देखो अब आपको शैडो देना भी समझ में आ जाएगा कि कैसे शैडो दी जाती है, क्या टेक्निक होती है। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। देखो इस तरीके शैडो ट्री की है, जो ऊपर ट्री आ रहे हैं उसकी शैडो है ये। थोड़ा ब्लू एंड स्कारलेट और हल्का सा ले लेते हैं थोड़ा डार्क करने के लिए। देखो इस तरीके।
सबको समझ में आ रही है ये चीज़ कि शैडो कैसे दी जा रही है, किस तरीके से? एटलीस्ट तरीका समझ में आ रहा होगा ना कि किस तरीके काम हो रहा है, ठीक है ना। तो ये तो बेस लगा हुआ, अभी जो मैंने किया है काम, ये सिर्फ एक बेस लगाया है मैंने, ठीक है। अब मेन काम स्टार्ट होगा। अब डेप्थ कैसे दी जाएगी वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब वो मैं काम करके दिखाऊंगा। सो अभी थोड़ा डार्क कलर बनाते हैं। डार्क कलर जो होगा हमेशा ब्लैक यूज़ नहीं करता हूँ मैं, फिर से बोल रहा हूँ, ब्लू एंड स्कारलेट रेड या ब्लू एंड ऑरेंज भी ले सकते हो डार्क कलर बनाने के लिए। कुछ लोग ब्लैक यूज़ करते हैं बट ब्लैक मैं यूज़ नहीं करता हूँ पर्सनली। जो लोग यूज़ करते हैं मैं उनको मना नहीं कर रहा हूँ कि ना यूज़ करो, बट ये मेरा पर्सनल मानना है कि ब्लैक नहीं यूज़ करो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बाकी आपकी चॉइस, ठीक है। तो ठीक है, blue and scarlet red, sorry blue या स्कारलेट या ब्लू या ऑरेंज, जो भी आपको लगता है आप वो यूज़ कर लो। जब तक मैं सेटिस्फाइड नहीं होता हूँ कलर से कि नहीं बना, तब तक मैं नहीं लगाता हूँ, अप्लाई नहीं करता हूँ, ठीक है। अभी आप देखना किस तरीके कितना अच्छा फील आएगा। अब देखो कैसे काम करना है, किस चीज़ को ध्यान में रखते हुए काम करते हैं, ठीक है। थोड़ा ब्लू और ले रहा हूँ, और शैडो में ग्रेडिएशन देते हैं, ऐसा नहीं कि डार्क शैडो दे दी, ये ग्रेडिएशन देते हैं हल्का सा। क्या करेंगे, क्लीन वाटर यहाँ अप्लाई करेंगे ऐसे, ठीक है। थोड़ा टिश्यू पेपर ले लेता हूँ, अगर लगता है ज़्यादा कलर नीचे की ओर आ रहा है तो आप टिश्यू पेपर ऐसा हटा सकते हो। फिर करना ऑरेंज कलर लेकर के, ऑरेंज एंड येलो कलर, हल्का सा ऑरेंज येलो कलर लेके यहाँ पे हल्का सा एक पैच देते हैं, जिससे कि एक लाइट का फील आ सके। देखो आप इस तरीके से देख सकते हो इस चीज़ को, मतलब इफेक्ट कैसे देना है वो चीज़। ऐसे यहाँ भी, जैसे यहाँ पे ड्राई हो गया है तो क्या करेंगे, वाटर ऐसे अप्लाई करके वाटर इस तरीके अप्लाई करके बहुत ध्यान देखना क्या बताने वाला हूँ मैं। थोड़ा डार्क कलर यहाँ अप्लाई करेंगे। और एक चीज़ और, एक कलर शेड मैं अलग से बना रहा हूँ। देखो छोटे ब्रश से काम करोगे तो जो कलर बनेगा थोड़ा सा वाटर बहुत कम, थोड़ा ओपेक वाला फील लेगा। बट अगर वेट ऑन वेट के ऊपर आप ओपेक कलर इस तरीके से दे रहे हो हल्का सा, तो एक क्लियर लाइन आती है, मतलब वेट ऑन वेट में एक डेप्थ आएगी वो चीज़। ज़्यादा वाटर होगा ज़्यादा स्प्रेड होगा, कम वाटर होगा कम स्प्रेड, ये इस तरीके से देखो, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे हम वही चीज़ अप्लाई करेंगे, ज़्यादा वाटर लेंगे तो ज़्यादा, बट चलो कोई नहीं है, जब तक नीचे तक आ रही, नीचे तक तो आ ही रहा है। देखो किस तरीके से पेपर पहले मैंने वेट कर लिया था, देन इस तरीके से देखो अप्लाई किया कलर। अभी देखो इस चीज़ को आप, एक सॉफ्टनेस आ रही है ना, जैसे कि ये एरिया थोड़ा डल है तो क्या करेंगे इसको हल्का सा ऑरेंज या कोई भी कलर शेड लेकर के आप उसके थ्रू अप्लाई कर सकते हो। देखो एक चीज़ ये भी सीखने को मिलेगी, पेंटिंग में सॉफ्टनेस कैसे देते हैं, तो अधिकतर लोगों से वही चीज़ नहीं आ पाती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि पेंटिंग में सॉफ्टनेस कैसे आएगी वो चीज़। और डार्क करेंगे क्योंकि अब इतना ज़्यादा, क्योंकि मुझे मालूम है कि ड्राई होने के बाद वो लाइट हो जाएगा, तो इसको ब्लू एंड स्कारलेट रेड से डार्क कर सकते हैं। देखो इस चीज़ को ऐसे, ये एरिया भी थोड़ा डार्क है तो अभी थोड़ा हम जब वाटर अप्लाई करेंगे उसके बाद ही हम करेंगे, यहाँ पे ऐसा नहीं करेंगे काम। जितना हो सकता है मैं उतना आपको बोल के बता रहा हूँ, क्योंकि बोलने के लिए एनर्जी भी चाहिए होती है, <laughs> लेकिन ये एक बट कोई नहीं, एटलीस्ट जितना हो सकता है। जैसे यहाँ पे जो कपड़े टंगे हुए हैं इसको चाहो तो आप वेट ऑन वेट भी अप्लाई कर, जैसे क-, डायरेक्टली कलर ओपेक ले करके आप ऐसे अप्लाई कर दो। देखो इस तरीके से एक फील आ जाएगा कि हाँ कोई डेप्थ में कोई कलर शेड है।
ज़्यादा बड़े एरिया में काम करना तो आप डायरेक्टली फ्लैट ब्रश ले लो, ठीक है। फ्लैट ब्रश से भी काम कर सकते हो, जिससे कि आपको दिक्कत नहीं होगी। वो अपनी चॉइस के हिसाब से आप काम करके देख सकते हो। अभी बस ये देखते हो मैं कैसे काम करता हूँ, क्या टेक्निक होती है, वो चीज़ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो इस तरीके समथिंग जैसे ही करें थोड़ा सा डेप्थ आ जाएगी उसमें और अच्छे से। थोड़ा सा वाटर यहाँ पे चाहो तो अप्लाई कर सकते हैं या देख लेंगे। चलो अभी जब तक यहाँ पे भी कुछ मेन वही होता है ना कि हमें कहाँ कहाँ पे पहले कहाँ काम करना है, ये सारी चीज़ें। तो जो एरिया वेट होता है पहले उस जगह पे हम काम कर लेते हैं, जिससे कि एटलीस्ट ड्राई होने से पहले वहाँ पे हम कुछ काम कर लें। वो चीज़ मेरा कहने का मतलब है। जैसे कि यहाँ पे जो एरिया है, कुछ चीज़ लगता है कि लो यहाँ पे डार्क कलर छोड़ सकते हो। डार्क कलर छोड़ने अपने आप में एक डेप्थ आ जाती है, वो आप खुद देख सकते हो। अभी जैसे ये वेट है, जो सोच रहा हूँ कि सर, सर का तो पेपर अभी इतनी देर में ड्राई हुआ ही नहीं। तो वही यही वही प्लानिंग बहुत मैटर करती है, किस तरीके से आप प्लान कर रहे हो, कैसे क्या चीज़ें, वो सब चीज़ें, तो उसको ध्यान रखते हुए काम करना होता है। अच्छा, जिस हिसाब से मैं डेमो दे सकता हूँ मैं उस हिसाब से दे रहा हूँ, जितनी स्पीड में कर सकता हूँ काम। जैसे जैसे बढ़ते आ रहे आगे वैसे डेप्थ देखो आती जा रही है। तो टिश्यू पेपर से कलर हटा सकते हैं यहाँ का चाहो तो। थोड़ा फाइन ब्रश ले रहा हूँ मैं, एक ये मेरे पास चाइनीज़ ब्रश ही है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि चाइनीज़ ब्रश से ही आपको करना है काम, मतलब आप कोई भी राउंड ब्रश ले सकते हो, उसकी टिप थोड़ी सी पॉइंटेड हो, अपने हिसाब से आप काम कर सकते हो, कोई ऐसा नहीं है। मतलब थोड़ा सा यहाँ पे बीच में वाइट इफेक्ट छोड़ना पड़ेगा, इसलिए मैंने ये चीज़ लिया।
अभी आप देख सकते हो किस तरीके से मैं काम कर रहा हूँ। देखो इस तरीके कुछ इस वे में छोड़ना है आपको। डार्क करने के ब्लू या स्कारलेट रेड या ब्लू या ऑरेंज कोई भी कलर शेड यूज़ कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब कैसे भी फिनिश कर सकते हो इस चीज़ को। देखो इस वे में कहीं कहीं पे हल्का सा ब्राउन शेड भी है, मतलब ऐसे हल्का हल्का इस तरीके से। देखो मतलब एक फ्लो में काम करना है। रेफरेंस क्या ये मैटर नहीं करता, आप क्या बना रहे हो ये ज़्यादा मैटर करता है, और कितना सही जा रहा है वो भी मैटर करता है, ये सारी चीज़ें। जैसे यहाँ पे कुछ कलर या इस तरीके से दिख रहा है तो आप चाहो तो डायरेक्टली रेड कलर लेके, जैसे यहाँ पे कुछ कपड़े का दिख रहा है तो आप ऐसे डायरेक्टली कलर लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो इस वे में मतलब ऐसे भी देख सकते हो। यहाँ पे क्लीन वाटर अप्लाई करके पहले चाहो तो कोई ब्लू कलर का शेड यहाँ अप्लाई कर दो, यहाँ पे कोई कलर दिख रहा है ब्लू कलर का शेड, यहाँ पे कुछ ब्लू या ऐसे, मतलब डायरेक्टली रैंडम कोई भी कलर अप्लाई कर दो, ठीक है। फिर क्या करना है, डार्क कलर बनाना है। डार्क मीन्स हल्का सा ब्लू या ऑरेंज, जो भी कलर शेड आपको लगता है। अब देखो जो मैंने आपको पहले ग्रीन अप्लाई किया था यहाँ पे, अब उसका इफेक्ट देखना कि मैंने क्यों अप्लाई किया था। देखो इस तरीके एक डेप्थ आ जाएगी, आप देख सकते हो इस तरीके से। कैसे रैंडम इस तरीके से बना दो, कोई दिक्कत नहीं है।
देखो इस वे में ब्लू एंड ग्रीन ले सकते हो, ब्लू एंड ग्रीन शेड यहाँ पे बीच हल्का टैप टैप करके इस तरीके से स्ट्रोक से लीफ के हल्का सा बनाते हैं ना, इफेक्ट देते हैं जो, वो चीज़ मैं इफेक्ट देखो मैं कॉपी करने सिखा रहा हूँ, बस इफेक्ट देना सिखा रहा हूँ कि हाँ यहाँ पे कोई ग्रीन या ट्री इस तरीके से होगा, ऐसे आप काम कर सकते हो। यहाँ पे हल्का हल्का यहाँ पे ट्री दिख रहा है इस तरीके, उसमें आप चाहो तो ग्रीन कलर का शेड लेके पैच आप अप्लाई कर सकते हो, मतलब अलग अलग इस तरीके से। देखो देखो हल्का हल्का इस तरीके से, भाई स्ट्रोक बहुत मैटर करते हैं किस तरीके स्ट्रोक्स लगा रहे हो। देखो इस वे में कुछ डार्क पैच होंगे, देखो blue and green, black use नहीं करेंगे। देखो इस तरीके कुछ। आई होप आप लोग को मेरी बात समझ में आ रही होगी कि किन किन बातों का ध्यान रखना होता है। बीच में हल्का हल्का लीफ का पार्ट दिखा सकते हैं पर्शियन ब्लू एंड ग्रीन के साथ। ऐसे भी इस तरीके स्प्रेड कर सकते हो तो और अच्छा इफेक्ट आएगा। देखो इस तरीके एक इफेक्ट दिया है बस। आई होप सब आप लोग को मेरी बात समझ में आ रही आ रही होगी अब कि एटलीस्ट एक किस तरीके से काम करना होता है।
और क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं एक पेंटिंग को अच्छा करने में। देखो इस तरीके समथिंग, मतलब ऐसे ही नॉर्मल। अभी हम डायरेक्टली लाइन उससे हम काम कर देंगे और हल्का सा हम स्ट्रोक्स में उस चीज़ का फील निकाल देंगे। थोड़ा डल करना पड़ेगा इसको क्योंकि ये बैक साइड है, लेकिन ट्री के पीछे है, इसको थोड़ा सा डल करेंगे ऐसे। यहाँ भी अब देखो इस चीज़ को, एक फील आ रहा है ना उस चीज़ का। और स्क्रैच भी एक ऑप्शन होता है, आप जो स्क्रैच के थ्रू भी हल्का हल्का वाइटनेस निकाल सकते हो। देखो इस तरीके स्क्रैच कर रहा हूँ, ऐसे भी इफेक्ट आ रहा है। तरीके हैं बहुत सारे इस तरीके काम करने के। ब्लू एंड थोड़ा डार्क कलर लेते हैं, ब्लू और हल्का सा रॉ अंबर। यहाँ पे लाइन डालते हैं, कुछ अपने हिसाब से काम करते हैं। उसमें क्या है वो चलो ठीक है, लेकिन देखो इस तरीके तो विजिबल होंगी चीज़ें। देखो थोड़ा इफेक्ट आ रहा है अब कि तरीका क्या होता है, एक ही चीज़ को करने के कई सारे तरीके हैं। ड्राई स्ट्रोक्स तभी आएंगे जब आपके उसमें कलर बहुत ही कम होगा। इस चीज़ का बस ध्यान रखना आप कि ड्राई स्ट्रोक्स तभी आएंगे जब उसमें थोड़ा सा कलर कम होगा। यहाँ पे हल्का हल्का कुछ शैडो या इस तरीके से हम दिखा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ दिख रहा है। बाकी जो पीछे के कपड़े दिख रहे हैं थोड़ा थोड़ा डल कर दो, किसी डिफरेंट उसमें भी दे सकते हैं, या येलो कलर में दे दो। जैसे यहाँ पे कुछ कपड़े बीच में टंगे हो तो आप चाहो डायरेक्ट भी कलर लगा सकते हो। रेड कलर लिया ओपेक, और यहाँ देखो आप मर्ज कर सकते हो डायरेक्टली, कोई दिक्कत नहीं है।
तो इस तरीके से देखो चीज़ों को आप, जैसे मैं कर रहा हूँ। ब्रंट अंबर लेकर के हल्का हल्का इफेक्ट ऐसे डाल दिया है। बहुत सारी चीज़ें हैं करने को, बाकी जैसे यहाँ पे भी काम कर लेते हैं। ये थोड़ा डल एरिया है ये, देखो इस तरीके। ये ट्री थोड़ा डार्क होगा, थोड़ा वेट कर देते हैं थोड़ा इफेक्ट देने के लिए। तो मैं ज़्यादा कोई एक्स्ट्रा कलर स्कीम यूज़ नहीं की, बस वही आसपास के कलर्स हैं जिससे मैं प्ले कर रहा हूँ। देखो पीछे की जो होंगी चीज़ें उसको थोड़ा सा हम डिटेलिंग नहीं करनी, बस ऐसे ही हल्का सा एक फील लेके छोड़ देना है, हल्का सा फील लेके छोड़ देना है बस, समथिंग इस तरीके से। यहाँ पे कुछ चीज़ें आप अपने हिसाब से भी कर सकते हो। देखो इस तरीके चीज़ों को निकालना है तो आसपास के थोड़ा डार्क शेड लगा दोगे तो अपने आप थोड़ा सा वो विजिबल हो जाएगी। देखो इस तरीके से कुछ, ठीक है। मतलब एक बेसिक इस तरीके से बता रहा हूँ चीज़ें कि कैसे करना होता है। और देखो इस वे में एक पैच एक बार में करना है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप देखो इस वे में। और ब्लू या जो भी कलर लेके, ब्लू या ब्रंट अंबर लेके आप चाहो तो इस तरीके से इसमें देखो स्ट्रोक इस तरीके से लगा सकते हो। देखो हर बहुत ही एक जैसे सेमी रियलिस्टिक वाला फील होता है, ज़रूरी नहीं कि मैं हर एक चीज़ कॉपी कर रहा हूँ, बस एक फील देना बता रहा हूँ आपको। जैसे कभी आप लाइव करने जाओ तो किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, वो चीज़ है। तो उस तरीके से मैं काम करना सिखा रहा हूँ। जैसे यहाँ पे बीच बीच में हल्के हल्के स्ट्रोक्स होंगे, अभी आप देख सकते हो। जैसे यहाँ पे स्ट्रोक से वाइट वाइट दिख रहा है, आप वाइट कलर भी यूज़ कर सकते हो डायरेक्टली ओपेक फॉर्म में, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। आप वाइट कलर भी यूज़ करते हो, बट अभी ना यूज़ करो, मैं तो ये बोलूँगा, ठीक है। तो अभी तो बस ऐसे ही काम करो। शैडो के लिए ब्लू एंड रेड, कहाँ शैडो देनी है वो ये वाला एरिया जो यहाँ पे भी मैंने काम नहीं किया है, अभी आप देख सकते हो। ऐसे यहाँ भी ऐसे करके छोड़ दो, अपने आप इसका एक फील देखो इस वे में एक डेप्थ आ गई ना उस चीज़ में। और जैसे यहाँ पे शैडो दिख रही होगी इसके ऊपर, तो करना क्या है आपको, इसके जो शेड है इसके ऊपर शैडो दिख रही है, आप क्लीन वाटर लो, ऐसे अप्लाई करो, ठीक है, इस तरीके से अप्लाई करो वाटर, ठीक है। और बस करना क्या है आपको, शैडो के लिए कलर वही सेम चाहो तो बस ब्लू हल्का सा ले करके और हल्का स्कारलेट रेड ले करके बस देखो कैसे इफेक्ट देना है। देखो ऐसे स्ट्रोक्स लगाओ, अपने आप टेक्सचर आ जाएगा।
देखो क्या मैंने कोई चीज़ कॉपी करी, बस ऐसे एक फील दिया है उसका, अगर देखा जाए उसमें मैंने कौन सा उसमें एक एक चीज़ को टेक्सचर निकाला, बस वैसे ही एक फील दिया है। यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा लगता है डार्क हो सकता है, तो एडिटिंग तो आप कितना भी कर लो बाद में कोई दिक्कत नहीं है। ड्राई के ऊपर स्ट्रोक्स लगा रहा हूँ मैं अभी, देखो आप, और ये एरिया थोड़ा सा और डल होगा क्योंकि उसमें आपको दिख रहा होगा रेफरेंस में, अगर आप देखो तो। अब देखो इस चीज़ को, ठीक है ना। तो किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। नेल से देखो आप ऐसे वाइट लाइन निकल के आ जाएगी, जहाँ वेट है वहाँ निकलेगा, ड्राई के ऊपर नहीं निकलेगा। तो आप चाहो तो क्या कहते हैं कि, अ, वेट करने के बाद वैसे भी कर सकते हो या ऐसे भी छोड़ दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना कोई बड़ा, इतना कोई बिग इशू नहीं है। कुछ इफेक्ट देने के लिए आप टर्कवाइज शेड ले रहा हूँ मैं, इफेक्ट देने के लिए, थोड़ा अच्छा, थोड़ा और अच्छा करने के लिए वो चीज़। देखो उतना डिटेल में डेमो नहीं दिया है मैंने, जो लोग सोच रहे हैं कि सर ने तो बहुत डिटेलिंग बहुत कम करी है, लेकिन आप खुद देखो एक क्या इससे एक अच्छा फील नहीं दिख रहा है, क्या इतने से क्या काम नहीं बनेगा या ये सारी चीज़ें, या पेंटिंग मेन बहुत होता है कि कम टाइम में एक अच्छा फील दे देना, ये भी बहुत बड़ी बात होती है। ठीक है, कम टाइम में एक अच्छा फील निकाल लेना, एक वो भी बहुत मैटर करती हैं चीज़ें। ये है कि थोड़ा समझना पड़ेगा आपको, ये बस देखो वही है कि अब इतना रियलिस्टिक तो आपको बना के दिखा ही सकता हूँ, डिपेंड करता है टाइम पे भी, लेकिन ये इतने से ही, इतने डेमो से ही आपकी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि किस किस तरीके से काम करना होता है, क्या क्या टेक्निक होती हैं, ये सारी चीज़ें। और बस वही है कि जब आप रेगुलर काम करने लग जाओगे तो चीज़ें आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएंगी कि क्या क्या एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है एक पेंटिंग बनाने के लिए, किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, वो चीज़।
थोड़ा यहाँ पे लाइनिंग है तो वो मैं अप्लाई कर रहा हूँ। जहाँ है वहाँ भी लाइन बना सकते हो, नहीं जहाँ नहीं है वहाँ भी आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। और इस तरीके फील दे सकते हो। जैसे यहाँ पे स्क्रैच नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे एरिया ड्राई हो गया है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। हल्का ऑरेंज या येलो कलर लेके थोड़ा सा इफेक्ट देने के लिए लगा, इफेक्ट देने के लिए तो आप कुछ भी कर सकते हो, इफेक्ट देने के लिए आप कुछ भी ट्राई कर सकते हो कहीं भी। कुछ चीज़ें हैं वाइट से आप अप्लाई कर सकते हो, बट वाइट मैं मोस्टली यूज़ नहीं करता हूँ हर जगह, ठीक है, मतलब कि मेरा पता नहीं क्यों मैं नहीं यूज़ करता हूँ। और जैसे कि येलो कलर, आप येलो कलर को डायरेक्टली ओपेक फॉर्म में भी यहाँ अप्लाई कर सकते हो बीच बीच में। ये मैं करता नहीं हूँ अपनी पेंटिंग, बस मैं आपको बता रहा हूँ कि आप कर सकते हो, मतलब ये तरीके हैं इस तरीके से काम करने के, आप इस तरीके भी अप्लाई कर सकते हो पेंटिंग में, तो कुछ ख़राब नहीं बोला जाएगा। तो वो बताने की मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको कि ये सब तरीके होते हैं काम करने के, आप ऐसे भी कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई कुछ बोलेगा नहीं, ठीक है। जैसे यहाँ पर कुछ फिगर मैं बना देता हूँ, कुछ फिगर मैं डाल देता हूँ, उससे और अच्छा लगे देखने में। यहाँ पे एक फिगर बना रहा हूँ, ठीक है, समथिंग देखो इस तरीके से। दो, चलो दो फिगर बना देता हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और हल्का सा येलो कलर लेकर के देखो फिगर बनाने से एक जान आ जाती है पूरी पेंटिंग में। ये आपने भी देखा होगा कि फिगर बनाने से एक जान आ जाती है, मतलब एक रियल वाला फील आ जाता है। देखो इस तरीके से, उतना रियलिस्टिक पेंटिंग नहीं है ये, बट फिर भी इसमें सीखने वाला पार्ट बहुत कुछ है। और अगर आप आउटडोर करने भी जा रहे हो इतना भी इस तरीके से काम करो फिर भी बहुत है मेरे हिसाब से। यहाँ कुछ बर्ड्स थोड़ा और अच्छा लगेगा।
बस ऐसे हल्का हल्का अलग अलग डायरेक्शन में स्ट्रोक्स लगाने हैं, ठीक है। और बस यही है कि इस तरीके से हम काम करते हैं। करने को तो मैं बहुत रियलिस्टिक कर सकता हूँ पेंटिंग, लेकिन यह है कि अभी ऑलमोस्ट कितना हुआ है, फिफ्टी नाइन मिनट्स हुए हैं। मतलब कि समझो कि फिफ्टी नाइन मिनट मैंने कि फोर या फाइव मिनट्स में क्लास स्टार्ट करी थी। एक आप देख सकते हो कि एक ए थ्री साइज में समथिंग, ए थ्री साइज थोड़ा स्क्वायर, थोड़ा ए थ्री से बड़ा ही है स्क्वायर शेप में, स्क्वायर भी नहीं बोलेंगे, थोड़ा रेक्टेंगल बोलेंगे, ठीक है। तो एक स्पीड में कैसे काम करते हैं ये सारी चीज़ें। अब करने को तो मैं डिटेलिंग करता जाऊँ ये सब चीज़ तो चलता ही रहेगा। जिन लोगों ने मेरा वैसे जो कोर्स कर रखे हैं ऑनलाइन watercolor के, तो वो जानते भी होंगे पहले से, ठीक है, कि सर किस तरीके से काम करते हैं। या जो, जो लोग मुझे नहीं जानते हैं, या और या एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, अगर इनको बेसिक अच्छे से सीखना है watercolor, तो वो मेरा नंबर भी लिख सकते हैं। ओके, तो मैं नंबर अपना रिपीट कर देता हूँ, nine double five nine four eight zero nine eight nine. मतलब जिनको थोड़ा सा क्लास से रिलेटेड इंक्वायरीज लेनी है तो वो आप मतलब लिख सकते हो, और कुछ पूछना है आर्ट से रिलेटेड भी आप पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। नॉलेज फ्री होती है, नॉलेज की कोई वो नहीं है, ऐसा कुछ नहीं कि आप सोचो कि सर ये सारी चीज़ें। तो बहुत सारे जिन लोगों ने ज्वाइन किया, बहुत सारे लोग मेरे को पहले से जानते भी हैं, I know. बस ये है कि हमेशा मैं यही बोलता हूँ कि आप अच्छे से काम करके दिखाओगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी, ठीक है। अगर आप सिर्फ देख करके काम ख़त्म कर दो फिर वो मज़ा नहीं रहती उस चीज़ में। तो ये है कि अगर आपने च-, आज ये चीज़ सीखी है तो इसको आप बनाना ज़रूर। मैं इसकी वीडियो शेयर कर दूँगा, अपलोड होगी वीडियो, तो आप उससे देख सकते हो, ठीक है। और कुछ इफेक्ट देने के लिए चाहो तो मैं ग्रीन कलर लेके ऐसे हल्का हल्का ज़मीन में अच्छा इफेक्ट देना है अगर, देखो ऐसे ऐसे ड्राई स्ट्रोक्स कहीं कहीं पे हल्का हल्का, देखो क्या क्या चीज़ें आप ऐड कर सकते हो। मतलब एक मैं नहीं कह रहा हूँ कि एकदम मैंने जो रेफरेंस था एकदम वैसे किया, बट फिर भी उस तरीके आप सबको एक फील दिख रहा होगा कि किस तरीके से एक, एक उतना रियलिस्टिक नहीं बट फिर भी एक सेमी रियलिस्टिक टाइप एक पेंटिंग कैसे करते हैं वो चीज़। बाकी ऐड होने को तो मैं कितना भी इसमें रियलिस्टिक ऐड कर दूँ वो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि मैं चाहूँ तो सेमी रियलिस्टिक भी कर सकता हूँ काम, रियलिस्टिक वर्क भी कर सकता हूँ, या डिपेंड करता है। अगर आप बोलो सर पंद्रह मिनट में पेंटिंग कंप्लीट करनी है तो पंद्रह मिनट के अंदर भी ये चीज़ कंप्लीट करके दिखाऊंगा, बट वो एक दूसरे कलर स्कीम में होगी, या हो सकता है कि वो उसमें जो स्ट्रोक्स में बहुत ही ज़्यादा मतलब पैच पैच में हो, मतलब इफेक्टिव थोड़ा सा उस तरीके से। तो वो डिपेंड करता है कि चीज़ें कैसे बनानी है।
तो उम्मीद करता हूँ सबको ये चीज़ समझ में आ गई होगी जो चीज़ मैंने बताई है। और बहुत सारे लोगों ने मेरे को इंस्टा से देखा होगा या जो जिन लोगों ने मेरे को youtube में फॉलो किया हुआ है तो अच्छी बात है। या जो लोग मेरे इंस्टा पेज नहीं जानते तो मैं आपका नाम बता देता हूँ, जो मेरा इंस्टा पे चैनल है सैंकी आर्ट करके, S H N K Y A R T. Okay, मैं देखो मैं इसलिए बताता हूँ कि क्योंकि मैं रेगुलर तो वर्क करता ही हूँ, जैसे कि आपको वहाँ पे अगर वीडियोस अगर आपको देखनी हो तो वहाँ से ही मतलब आप देख सकते हो कुछ शॉर्ट वीडियोस, या जो मैं रेगुलर काम करता रहता हूँ जो व्हाट्सएप में ऐड है वो तो मतलब देखते ही रहते हैं मेरे को, या जो लोग इंस्टा के थ्रू मतलब या जो, जो मेरा रेगुलर काम देखने जाते हैं वो वहाँ भी मेरे को फॉलो कर सकते हैं, जिससे कि उनको रेगुलर नॉलेज मिलती रहेगी उस चीज़ की। ओके, और उम्मीद करता हूँ इतनी चीज़ अभी आपको समझ में आई होगी जो चीज़ मैंने बनाई है। और एक चीज़, कुछ चीज़ें मैं आप लोग को दिखा देना चाहता हूँ, जैसे कि एक कुछ मेरे वर्क्स हैं जो नॉ देखो देखो जो, जो मैंने आज काम करके दिखाया वो कुछ इस तरीके का वर्क है, मतलब कि एक स्पीड में एक नॉर्मल एक पैच पैच में नॉर्मल इस तरीके से एक फील लिया है, देखो इस वे में। और कुछ थोड़ा सा रियलिस्टिक देखो काम ऐसे भी होता है, इस वे में आप देख सकते हो। तरीके हैं सबके अपना अपना वर्क करने के। और जैसे कि कुछ पेंटिंग्स हैं, जैसे कुछ इस तरीके से वर्क हैं, सब में कुछ ना कुछ अलग कलर स्कीम यूज़ की गई है। ये कुछ सीपिया शेड में मैंने किया है काम, मतलब एक ही मतलब मोनोक्रोम कोई बोल सकते हो, एक ही कलर के लाइट एंड डार्क शेड में। और इसमें कुछ चीज़ें जैसे कि आप ये देख सकते हो, कुछ तरीके का वर्क है। जो मेरा इंस्टा का स्पेलिंग है, जो इंस्टाग्राम पे अकाउंट का, वो S H N K Y A R T. कुछ लोग को लग रहा है S H A N K Y है, वो नहीं है, S H N K Y A R T. आप इस तरीके से देख सकते हो। वीडियो में थोड़े से कलर थोड़े से डल दिख रहे हैं, लेकिन आप थोड़ा सा उसमें जाओगे तो आपको अच्छे से इफेक्ट दिखेगा। ये मैंने एक लाइव फ़ोटो क्लिक करी तब मैंने ड्रॉ किया था, देन बनाया था ये चीज़। तो, तो वही है कि रेगुलर कुछ ना कुछ बनाता रहता हूँ। ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वर्क है, तो ये तो चलो एक बात की बात है। तो उम्मीद करता हूँ सबको इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी। और एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ, अभी मैंने अपने मार्केट में brush holder लॉन्च किए हैं। जैसे मेरे पास brush holder है, इसमें आप देख सकते हो काफ़ी सारे टाइप के ब्रशेज़ हैं। सो अगर किसी को परचेज़ करना है तो उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। सो आप डायरेक्टली जाकर अमेज़ॉन में परचेज़ कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग इसलिए मेरे से बोला सर आपने brush holder कहाँ से लिया या क्या सारी चीज़ें, तो मैंने खुद ही इसको बनवाया। सो आप मेरे नाम से ही है, तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ से जाके परचेज़ कर लेना, ठीक है।
So thank you so much सभी को जिन लोगों ने अपना टाइम दिया आज, और उम्मीद करता हूँ एटलीस्ट हंड्रेड परसेंट नहीं एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट भी सीखा होगा, वो भी बहुत होगा मेरे लिए और आप लोग के लिए भी। इसकी वीडियो मैं शेयर करूँगा और आप लोग अच्छे से काम कीजिएगा। किसी कोई दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में जाके आप कुछ भी पूछ सकते हो। ओके, कमेंट बॉक्स में जाकर के आप पूछ सकते हो, कोई चीज़ नहीं समझ में आए उसका आपको आंसर मिलेगा। ये जो लोग व्हाट्सएप में है वो व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं, या जिन लोगों को मेरा व्हाट्सएप नंबर नहीं मालूम है वो लोग वो लोग लिख लें nine double five nine four eight zero nine eight nine. Okay, so thank you so much and उम्मीद करता हूँ आगे भी ऐसी क्लासेस देता रहूँगा, जब मेरे को टाइम होगा तो मैं क्लास दूंगा। सो ओके, फिर thank you and bye bye. और ये वीडियो मैं शेयर करूँगा तो आप लोग अपने फ्रेंड से भी शेयर कीजिएगा, जो लोग नहीं देख पाए उनको भी थोड़ा सा नॉलेज मिले। ओके फिर बाय बाय, थैंक यू।